Shrimad home remedies में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कमल के बारे में। भारत पेड़ पौधों से भरा हुआ देश है। वर्तमान में उपलब्ध डाटा वनस्पति विविधता में इसका विश्व में दसवां और एशिया में चौथा स्थान है। जलीय पौधों में पहला नाम जो आता है वो कमल का आता है। इसे राष्ट्रीय फूल का दर्जा प्राप्त है। सुंदर कम पंखुड़ियों को कमल नेत्र कहा जाता है। लक्ष्मी का वास कहे जाने वाले इस पुष्प का पूजा अर्चना में विशेष महत्व है। ऐसे विशेषता वाले फूल को हमारे घर के आंगन में स्थान मिलना ही चाहिए। अनेक रंगों वाला कमल सूर्य के प्रकाश में खिलता है। बसंत, गर्मी, वर्षा ऋतु व सर्दी, इसके आगमन तक इसके फूल आ जाते हैं। कमल वनस्पति जगत का एक पौधा है जिसमें बड़े और खूबसूरत फूल खिलते हैं। कमल का पौधा धीमे बहने वाले या रुके हुए पानी में ही उगता है। यह दलदली पौधा है जिसकी जड़ कम ऑक्सीजन वाली मिट्टी में ही उग सकती है। इसमें और जलीय कुमुदिनियों में विशेष अंतर यह है कि इसके पत्तियों पर पानी की एक बूंद भी नहीं रुकती और इसकी बड़ी पत्तियां पानी की सतह से ऊपर उठी रहती है। एशियाई कमल का रंग सदैव गुलाबी होता है। नीले, पीले, सफेद और लाल कमल जल पद्म होते हैं जिन्हें कमलिनी कहा जाता है। बड़े आकर्षक फूलों में संतुलित रूप में अनेक पंखुड़ियां होती है। जल जड़ के कार्य रिजोम्स द्वारा किए जाते हैं जो पानी के साथ कीचड़ में समानांतर फैली हुई होती है। कमल के फूल अपनी सुंदरता के लिए ही जाने जाते हैं और हमारे पुराणों में तो कमल का विशेष महत्व है। कमल राजसी पौधों में से एक है। कमल को छोटे कंटेनर में लगाना चाहिए अगर घर में लगा रहे हैं तो। बहुत आसानी से आप उनके विकास की बुनियादी बातें समझकर देखभाल कर सकते हैं। कमल मुख्य तालाब, एक अलग छोटे तालाब, सजावटी बर्तन या कंटेनर में उगाए जा सकते हैं। भारतीय संस्कृति, सभ्यता, अध्यात्म व दर्शन में कमल के पुष्प का अत्यंत पवित्र, पूजनीय, सुंदरता, सद्भावना, शांति, स्मृति और बुराइयों से मुक्ति का प्रतीक माना जाता है। माँ देवी दुर्गा को कमल पुष्प से पूजा की जाती है। संभवतः यही वजह है कि इसे पुष्पराज भी कहा जाता है। कमल पुष्प को महालक्ष्मी, ब्रह्मा, सरस्वती आदि देवी देवताओं ने अपना आसन बनाया है। साथ ही लक्ष्मी का प्रतीक भी है। इस फूल से कई देवी देवताओं की पूजा कर उन्हें खुश किया जा सकता है।
यज्ञ और अनुष्ठान में कमल पुष्प को निश्चित संख्या में अर्पित करने के शास्त्रों में विधान है। कमल फूल की उत्पत्ति कीचड़ और जल में होता है, लेकिन इसके बावजूद वो हमें पवित्र जीवन जीने की प्रेरणा देती है। अवांछनीय तत्वों के परिमार्जन द्वारा श्रेष्ठता को प्राप्त किया जाता है। यही वजह है कि कमल का खिलना अत्यंत शुभ और मांगलिक माना जाता है। मंदिरों के शिखर बंद कमल के आकार के बनाए जाते हैं। पृथ्वी की आकृति भी कमल के समान बताई गई है। कुंडलिनी जागरण के लिए योगी जिन आठ चक्रों को भेदते हैं, उन्हें विभिन्न दलों को कमल कहते हैं। कमल उन्हें भेद कर ही ब्रह्मा का ज्ञान और उनकी प्राप्ति का होना संभव है। मां दुर्गा देवी को लाल फूल पसंद है। कमल भारत का एक राष्ट्रीय पुष्प है। कमल का फूल बहुत दिन तक नहीं चलता है। भारत के झील, तालाब विविध प्रकार के कमल दल से आच्छादित रहते हैं। सत्यम शिवम सुंदरम का रूपक रचना है कमल। कमल हस्त, चरण कमल, कमल सा खिला हुआ दिल, ये उसी परमात्मा की ही तो गुणधर्म है। हर एक रूप में कमल का प्रयोग किया जाता है। वेदों और पुराण में कमल का गायन है। पद्म पुराण और अन्य पुराण में कमल की प्रशंसा की गई है। चैत्र सुदी सप्तमी कमल सप्तमी कही जाती है। विष्णु के चार हाथों में से एक में कमल होता है। लक्ष्मी कमल पर विराजमान रहती है। भगवान स्वयं कमल रूप है। विष्णु की नाभि से निकले नाल पर स्थित कमल पर ब्रह्मा पद्मासन पर बैठे हैं। शंकर भगवान की कमल द्वारा पूजा होती है। पद्म पानी बुद्ध के हाथ में कमल रहता है। कमल के दान से आने वाले जन्म में वैभव की प्राप्ति होती है, ऐसा कहा जाता है। भारतीय कला और साहित्य में कमल को विशिष्ट स्थान प्राप्त है। भिन्न भिन्न कला रूपों में, वास्तुकला में कमल मुखरित है। अभी पुराणों में हम कमल की बात करते हैं। भारत में पवित्र कमल का पुराणों में उल्लेख है और इसके बारे में कई कहावतें और धार्मिक मान्यताएं भी हैं। हिंदू, बौद्ध और जैन धर्म में इसकी खासी धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व है, इसलिए इसको भारत का राष्ट्रीय पुष्प होने का गौरव प्राप्त है। कमल एक जलीय पौधा है। यह जल में रहने के लिए अनुकूलित है। यह अपने शरीर में हुए रचनात्मक एवं क्रियात्मक परिवर्तनों के द्वारा जलीय वातावरण में सरलतापूर्वक जीवन व्यतीत करता है और वंश वृद्धि करता है। अनुकूल अनुकूलन द्वारा ही यह सजीव प्रतिकूल जलीय परिस्थितियों में भी अपने आप को जीवित रख पाता है तथा इससे इसकी जाति के अस्तित्व की रक्षा हो पाती है। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।